साथ आ जाते हैं। जब विधानसभा चुनाव की बारी आती है तो यहाँ पर RJD के साथ चले जाते हैं। तो ये रिकॉर्ड आपने खुद ही बताया कि nitish kumar ने ये खुद यहाँ पर साधा है कि बिहार में ऐसा ही होता हुआ नजर।
ये संभावनाएं बनती हैं तो कहीं ना कहीं आ, कोई बड़ी बात यहाँ पर शायद नज़र नहीं आएगी, क्योंकि जिनको लगातार सबसे आगे रखा गया बीजेपी के लिए बिहार में, अब जैसे ही सत्ता दोबारा हाथ में आई बीजेपी।
नमस्कार, SPN9news आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं अक्षय अग्रवाल। स्वागत है तमाम दर्शकों का इस खास पेशकश में 2024 का चौकीदार कौन। 2024 के लोकसभा चुनावों से पहले बिहार के मुख्यमंत्री और जेडीयू प्रमुख nitish kumar ने भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व वाले एनडीए को चुनौती देने के लिए इंडिया गठबंधन की नींव रखी और कई राज्यों के क्षेत्रीय दलों से मुलाकात की, कई राज्यों के बीजेपी के विपक्षी दलों से मुलाकात कर उन्हें एकजुट किया, इंडिया गठबंधन नाम का मंच तैयार किया और सपना देखा कि 2024 में मैं शायद देश का चौकीदार बन जाऊं। लेकिन फिर कुछ वक्त बाद उन्हीं दलों ने उन्हें यहां पर चौकीदार यानी कि प्रधानमंत्री पद के लिए उम्मीदवार बनाने से इंडिया गठबंधन की ओर से इनकार कर दिया। और इनकार तो प्रधानमंत्री पद ही नहीं बल्कि nitish kumar को लेकर इंडिया गठबंधन के कई राजनीतिक दलों ने उन्हें संयोजक का पद देने तक से इनकार कर दिया था। इसके बाद nitish kumar ने विचार किया कि यहां तो दाल गली नहीं, तो विचार बदलते हुए nitish kumar ने एक बार फिर से एनडीए का रुख करने का विचार बनाया और उसको फिर अमल में ला दिया आखिरकार रविवार 28 जनवरी को। लेकिन इस सब के बीच यहां पर जिस तरीके से nitish kumar को लेकर बयानबाजी बीजेपी नेताओं की तरफ से हुई, इसमें जब nitish kumar बीजेपी गठबंधन एनडीए गठबंधन में वापसी करते हैं तो बीजेपी नेताओं के पुराने बयान भी वापस आते हैं, यहां पर काफी यहां पर साझा किए जाते हैं। ऐसे में nitish kumar को लेकर के केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का एक बयान आया जिसमें वो कह रहे थे कि nitish kumar के लिए बीजेपी के साथ आने के या एनडीए गठबंधन में आने के सभी दरवाजे बंद हो गए। उसके बाद सवाल उठा कि जब नीतीश आ गए हैं तो आखिर वो दरवाजा किसने खोल दिया। ऐसे में चुटकी लेते हुए कहा जा रहा है कि nitish kumar के लिए एनडीए गठबंधन का दरवाजा सुशील कुमार मोदी ने खोला है, लेकिन अब सुशील कुमार मोदी कहां है, क्योंकि जिस तरीके से यहां एनडीए गठबंधन की सरकार बिहार में आ चुकी है और इस एनडीए गठबंधन की सरकार में nitish kumar तो मुख्यमंत्री है ही, लेकिन साथ में सम्राट चौधरी और एक और यहां पर सिन्हा को उप मुख्यमंत्री के तौर पर चुना गया है। यानी कि बीजेपी ने दो उप मुख्यमंत्री चुन दिए हैं, लेकिन सम्राट चौधरी और एक और अन्य नेता के साथ यहां पर सुशील कुमार मोदी का नाम गायब है। वो सुशील कुमार मोदी जो यहां 3 से 4 बार सूबे की कमान बतौर उप मुख्यमंत्री संभाल चुके हैं और बीजेपी के अंदर nitish kumar के दोस्त के रूप में जाने जाते हैं। ऐसे में सुशील कुमार मोदी को लेकर अब सवाल उठने शुरू हो गए हैं कि क्या सुशील कुमार मोदी इस बात से नाराज हैं, उन्हें उप मुख्यमंत्री का पद नहीं दिया गया। क्या सुशील कुमार मोदी यहां पर जो है कुछ विधायकों को अपने साथ लेकर जेडीयू के खिलाफ, बीजेपी के खिलाफ जाते हुए RJD में शामिल हो सकते हैं? और तमाम सवाल हैं जो nitish kumar को यहाँ एनडीए में शामिल कराने के बाद से सुशील कुमार मोदी और अन्य नेताओं और इस पूरी यह स्थिति पर उठ रहे हैं और इन्हीं तमाम सवालों के जवाब न्यूज़ रूम में मौजूद सभी साथियों से लेंगे। सबसे पहले अमन जी हमारे साथ हैं। अमन जी से जानेंगे कि अमन जी, सुशील कुमार मोदी बीजेपी का अगर कहें तो वर्तमान में या पिछले 15 से 20 सालों में बीजेपी का बिहार में सबसे बड़ा चेहरा, चार बार उप मुख्यमंत्री रहे हैं, लेकिन इस बार नाम गायब मिला। एक हफ्ते पहले तक भी कयास लगाए जा रहे थे कि नीतीश अगर वापसी करते हैं, एनडीए में सरकार बनती है एनडीए की, तो फिर सुशील कुमार मोदी उप मुख्यमंत्री बनते नजर आएंगे। हालांकि कयास यहाँ पर चर्चाएं भी थी बल्कि उन्हें मुख्यमंत्री तक बनाने की, लेकिन नाम ही गायब हो गया। मंत्रिमंडल में जगह नहीं है, गृह मंत्रालय नहीं है, यहाँ पर कोई भी उच्च स्तर का विभाग नहीं है। क्या वजह लगती है सुशील कुमार मोदी के पीछे करने की?
देखिए अक्षय, बिल्कुल सही बात आपने कही, क्योंकि सुशील कुमार मोदी एक बड़ा नाम रहे हैं बीजेपी के लिए बिहार से, लेकिन कभी भी उनको उतनी तवज्जो नहीं मिली, उतनी वक़्त नहीं मिली जितनी मिलनी चाहिए थी। और यही वजह थी कि इस बार जब जेडीयू और बीजेपी का गठबंधन हो रहा था तो लगातार ये संभावना थी कि सुशील कुमार मोदी को एक बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी, तो कम से कम अगर बड़ी जिम्मेदारी की बात भी करें तो उप मुख्यमंत्री का जो पद है वो तो मिल ही जाएगा। लेकिन इस बार तो उनके हाथ से वो पद भी चला गया। आपको याद होगा कि जब उनसे पूछा जा रहा था कि भाई आपके गृह मंत्री हैं, एक तरीके से आपके पार्टी के बड़े नेता हैं और वो कह सकते हैं उनका जो दिमाग है उनको चाणक्य भी के नाम से ही पुकारा जाता है, अमित शाह, वो बिहार पहुंचते हैं और कहते हैं कि अब जो nitishkumar हैं उनके लिए सारे दरवाजे बंद हो चुके हैं बीजेपी में, अब आना भी चाहेंगे तो वो नहीं आ सकते। लेकिन आखिर ऐसी क्या वजह है कि जो उनको वापस लिया जा रहा है? तो उन्होंने कहा था कि भाई जो दरवाजे बंद हैं वो खुल भी सकते हैं, यानी कि जिस तरह से उन्होंने ये इशारा किया उसके बाद ये तय हो गया कि कहीं ना कहीं सुशील कुमार मोदी की भूमिका बड़ी होने वाली है, उनको कोई बड़ा और अहम कह सकते हैं ओहदा यहाँ पर बिहार में मिलता हुआ नजर आएगा। कई जानकार तो यहाँ तक कहते हुए नजर आए कि हो सकता है कि बीजेपी उनको मुख्यमंत्री बनाने की बात भी करे, क्योंकि पहले भी ये खबर सामने आ रही थी कि बीजेपी चाह रही थी कि इस बार जो मुख्यमंत्री का चेहरा है वो बदल जाए, क्योंकि nitishkumar बार बार मुख्यमंत्री बन रहे हैं, तो अच्छा ये हो कि इस बार बीजेपी की तरफ से कोई चेहरा निकल के सामने आए। इसमें सुशील कुमार मोदी का नाम भी जो है सामने आया है, लेकिन यही कहा जाता है कि कई बार आपके आपसे किस्मत इतनी रूठी होती है कि दरवाज़ा तो आप खोलते हो लेकिन उसके अंदर आप एंटर नहीं कर पाते। कुछ ऐसा ही हाल जो है सुशील कुमार मोदी का हुआ। उनके नाम के सामने सात बीट मोदी लगा हुआ है, लेकिन <clears throat> दुर्भाग्य का ये कि उनको अभी तक ऐसी कोई अपॉर्चुनिटी नहीं मिली जिसके ऊपर ये कहा जाए कि वो जो है बहुत बड़ी जिम्मेदारी को निभा सकते हो या निभा पा रहे हो। तो यही है कि लगातार उनके ऊपर जिस तरह से देखा गया है कि आश्वासन तो है लेकिन जिम्मेदारी नहीं है।
वाकई में यहाँ पर आश्वासन तो है सुशील कुमार मोदी पर, लेकिन जिम्मेदारी उन्हें यहाँ पर नहीं दी गई है। ऐसे में सवाल उठ रहे हैं कि ऐसी क्या वजह रही है कि क्योंकि बिहार में बीजेपी की ओर से सबसे बड़ा चेहरा सुशील कुमार मोदी वर्तमान में नहीं, पिछले 15 से 20 सालों से हैं और लगातार एनडीए की सरकार जब जब बिहार में बनी है तब तब सुशील कुमार मोदी एनडीए यानी कि या कहें कि बीजेपी विधायक दल के नेता चुने गए हैं उप मुख्यमंत्री के रूप में, लेकिन अब उनका नाम यहाँ पर बिहार सरकार की यहाँ जो नया मंत्रिमंडल आया है उसमें से गायब है, ना उप मुख्यमंत्री है ना ही यहाँ पर मंत्री पद उन्हें दिया गया है। लेकिन nitishkumar को लेकर के ये सारा मामला है, nitishkumar पर चर्चा चल रही है। ऐसे में सवाल और भी हैं, नाजमीन हमारे साथ, नाजमीन से लेंगे। नाजमीन, nitishkumar ने वापसी की है एनडीए गठबंधन में यहाँ लोकसभा चुनावों से ठीक पहले, और प्रशांत किशोर उनके करीबी नेता रहे हैं और दिग्गज हैं, यहाँ पर राजनीति की अच्छी जानकी, जानकारी रखते हैं। उनका ये कहना रहा था कि लोकसभा से पहले एनडीए में आएंगे और फिर अगले साल होने वाली बिहार विधानसभा से पहले फिर RJD महागठबंधन में जाएंगे। क्या वाकई में लगता है nitish फिर पलटी मारेंगे?
देखिए बिल्कुल, यहाँ पर जिस तरीके से आपने बताया कि यहाँ पर चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर, यहाँ पर ये हमेशा से कहा जाता रहा है कि प्रशांत किशोर जो भी भविष्यवाणी करते हैं, जो भी किसी भी पार्टी को लेकर बोलते हुए नजर आते हैं, वो कहीं ना कहीं सच होती हुई भी नजर आती है। और बिहार में सबसे ज्यादा प्रशांत किशोर एक्टिव नजर आते हैं। कभी यहाँ पर लालू प्रसाद यादव को लेकर बोलते हुए दिखाई देते हैं, तो अब nitish kumar पर बोलते हुए नजर आ रहे हैं। और जो पलटू राम का टैग nitish kumar पर लगा हुआ है, कहीं ना कहीं वो खुद इस बात को साबित करते हुए नजर आ रहे हैं कि जब जब चुनाव पर जिस पार्टी की जरूरत पड़ती है, जिस गठबंधन की जरूरत पड़ती है, nitish kumar हमेशा से अपना फायदा देखते हुए उस गठबंधन के साथ जाते हैं। जैसे कि आपने पहले जिक्र किया था कि लोकसभा चुनाव के लिए यहाँ पर हमेशा एनडीए की जरूरत nitish kumar को पड़ती हुई नजर आती है, तो वो, अ, यहाँ पर आज, अ, अपना फायदा देखने के लिए एनडीए के साथ आ जाते हैं। जब विधानसभा चुनाव की बारी आती है तो यहाँ पर RJD के साथ चले जाते हैं। तो ये रिकॉर्ड आपने खुद ही बताया कि nitish kumar ने ये खुद यहाँ पर साधा है कि बिहार में ऐसा ही होता हुआ नजर आया। तो एक बार फिर से nitish kumar लोकसभा चुनाव में अगर यहाँ पर अपनी पार्टी के आधार पर जीत आधारित करते हुए नजर आते हैं, तो आप देखिएगा कि विधानसभा चुनाव के दौरान भी nitish kumar फिर से पलटी मारते हुए नजर आ सकते हैं।
बिल्कुल, यहाँ पर nitish kumar पलटी मारते हुए नजर आ सकते हैं, लेकिन यहाँ पर सवाल सुशील कुमार मोदी को भी है, क्योंकि एनडीए गठबंधन में बीजेपी ही वो दल है जिसके पास वर्तमान में सबसे ज्यादा 78 विधायक या 78 सीटें हैं। ऐसे में दौलत से जानेंगे कि दौलत 78 फिलहाल सीटें बिहार में बीजेपी के पास हैं और सुशील कुमार मोदी दिग्गज नेता हैं, सबसे बड़े चेहरे वर्तमान में भी बिहार में बीजेपी की तरफ से वही है। क्या जिस तरीके से हमें कांग्रेस में ज्योतिरादित्य सिंधिया की ओर से 2020 में देखने को मिला था, क्या वैसा यहाँ सुशील कुमार मोदी कर सकते हैं? विधायकों को, बीजेपी विधायकों को तोड़ करके इस नाराजगी के आधार पर क्या RJD का दामन थाम सकते हैं?
अ, देखिए, अ, लगातार यहाँ पर बिहार की राजनीति में कई बड़ी उठापटक चल रही है, तो ऐसे में अगर ये संभावनाएं बनती हैं तो कहीं ना कहीं, अ, कोई बड़ी बात यहाँ पर शायद नज़र नहीं आएगी, क्योंकि जिनको लगातार सबसे आगे रखा गया, अ, बीजेपी के लिए बिहार में, अब जैसे ही सत्ता दोबारा हाथ में आई, बीजेपी ने दोबारा गठबंधन करा, तो उनको सबसे पीछे यहाँ पर कर दिया गया। सम्राट चौधरी जो देखा जाए तो, अ, काफ़ी नए नेता हैं सुशील कुमार मोदी के हिसाब से, उनको यहाँ पर उप मुख्यमंत्री पद, अ, पे स्थापित कर दिया गया। विजय सिन्हा हैं, तो यहाँ पर देखा जाए तो पूरी मेहनत तो यहाँ पर सुशील कुमार मोदी ने करी, लेकिन फिर लास्ट में क्या हुआ कि उनको यहाँ पर सबसे पीछे छोड़ दिया गया।
वाकई में यहाँ पर सबसे पीछे सुशील कुमार मोदी को छोड़ दिया गया है और ऐसे में हम यहाँ सुशील कुमार मोदी को लेकर भी कयास लगाए जा रही हैं कि वे भी यहाँ पर जो हैं, जो यहाँ सिंधिया करते नजर आए थे कांग्रेस के साथ 2020 में बीजेपी के साथ आते हुए, वो यहाँ पर सुशील कुमार मोदी न कर जाएं, क्योंकि अगर वो ऐसा कदम उठा दें तो बीजेपी के लिए मुश्किलें बढ़ सकती हैं यहाँ पर। लेकिन तमाम चीजें हैं जो इस पूरे मामले को लेकर लगातार उठ रहे हैं। बहरहाल इस पूरे मुद्दे पर आपकी क्या कुछ राय है, कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल के लिए इस पेशकश में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें SPN9news।